जैसे ही हम एक इनसान के रूप में पैदा हुए, किसी तरह से हमारी जिन्दगी जटिल हो गई अगर हम इस धर्ती पर दूसरे और किसी प्राणी की तरह आये होते, तो जिन्दगी बड़ी आसान होती खाना, सोना, बच्चे पैदा करना और एक दिन मर जाना अब हमें भी ये सब चीज़ें करनी होती हैं, पर किसी तरह से, आब अभीजहां हैं, अभी जिस भी इस थिति में हैं, वो पर्यापत नहीं है, है न? आप अभी जो हैं, उससे थोड़ा ज्यादा होना चाहते हैं अगर आप सिर्फ पैसा जानते हैं, तो शायद आप थोड़े और ज्यादा पैसे का सोच रहे हूँ अगर आप सिर्फ मज़ा करना जानते हैं, तो थोड़ा और मज़ा पावर, थोड़ा और पावर हर कोई, जैसा वो अभी है, उससे थोड़ा ज्यादा होना चाहता है इच्छा करने की ये प्रक्रिया लगातार चल रही है चाहे आप काम पर जाएं या आप बार में जाएं या फिर आप मंदिर जाएं चाहे आप शादी करें आप बच्चे चाहें आप युनिवर्सिटी में पढ़ें जीवन में ये सब प्रयास सब कुछ खुशी की तलाश में था है की नहीं पिछले सौ सालों में विज्ञान और तकनीक के इस्तिमाल से हमने इस धर्ती का चहरा ही बदल दिया आज हमारे पास ऐसी सुख सोविधाएं हैं ऐसा ही है न पर क्या हम सब से खुशाल पेड़ी भी हैं तो ये कारगर नहीं हुआ हर प्राणी ने पेड़ पौधों से लेकर जानवर तक हर किसी ने जिसमें इनसान भी शामिल हैं इन सब सुविधाओं को बनाने के लिए सब ने बहुत बड़ी कीमत चुकाई है और तब भी हम खुश तक नहीं हैं तो मतलब क्या हुआ आज हमने कई तरह से दुनिया की इंजिनियरिंग की है ताकि ये हमारे लिए बहतर काम करे है न पर हमने खुद के बारे में कुछ भी नहीं किया है समय आ गया है कि हम इस पर अच्छे से गौर करें है न पिछले 24 घंटों में आपने आनंध के कितने पल गुजारे जब आप 5 साल के थे आप बच्चे थे तब 24 घंटों में आपके आनंध के कितने पल होते थे किसी तरह पूरा समीकरण ही उल्टा हो गया है फर्क नहीं पड़ता आप कहां हैं, चाहे आप महल में हो या स्वर्ग में, पर अगर आपके आंतरिक स्थिती अच्छी नहीं है, तो उसके कोई माइने नहीं, है ना? ये मन पर्मानंद का स्त्रोथ हो सकता था, पर ज्यादा तर लोगों के लिए ये मन दुख का स्त्रोथ बन गया है, तनाव, चिंता, डिप्रेशन, क्यों? बस इसलिए कि आपको इसे संभालना नहीं आता, है ना? देखे, आपके जीवन के साथ सिर्फ एक समस्या है, जीवन वैसा नहीं हो रहा, जैसा आप सोचते हैं कि इसे होना चाहिए, यही एक मातर समस्या है, क्या कोई दूसरी प्रोब्लम है? आपके आसपास का कोई भी 100 प्रतिशत आपके इसाप से नहीं होगा, है कि नहीं? कोई यही भी आपके हिसाप से नहीं चल रहा, यह ठीक है, प्रोब्लम यह है कि यह वाला आपके हिसाप से नहीं चल रहा, यही समस्या है, है ना? लोगों ने ये निशकर्ष निकाल रखा है, कि तनाव तो उनके जीवन का एक हिस्सा है, तनाव आपके जीवन का हिस्सा नहीं है, बात बस इतनी है, कि आपको अपने शरीर को संभालना नहीं आता, अपने मन को, अपनी भावनाओं और अपनी जीवन उरजाओं को संभालन नहीं आता, सब कुछ हित्टफाक से हो रहा है। तो अगर चीजों को आपके हिसाब से होना है तो इस दुनिया में आपने ये समझा कि आपको उनकी इंजिनियरिंग करनी होती है। यही आपके साथ भी है। आपकी कोई आंतरिक इंजिनियरिंग नहीं की गई है, है न? बस इत्यफाक से आप चलने की कोशिश कर रहे हैं। अब मैं बात कर रहा हूँ, आपके भीतर एक सही तरह की केमिस्ट्री बनाने की, जहां शान्त और आनंद में होना, आपके लिए बिलकुल स्वाभाविक होगा।